हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, RAVI ONLINE CLASSES में स्वागत है आपका भाई रवि। इतिहास इम्पोर्टेड एनसीईआरटी प्लस लूसेंट को लेकर आए हैं। पहला क्वेश्चन है, इतिहास का पिता किसे कहा जाता है? इतिहास का पिता किसे कहा जाता है? तो इतिहास का पिता हेरोडोटस को कहा जाता है। इतिहास का पिता हेरोडोटस को कहा जाता है। दूसरा क्वेश्चन है, सिंधु सभ्यता प्रसिद्ध था तो सुनियोजित शहर हेतु। सिंधु सभ्यता प्रसिद्ध था सुनियोजित शहर हेतु, सुनियोजित शहर हेतु प्रसिद्ध था। सिंधु सब, तीसरा नंबर क्वेश्चन, सिंधु सभ्यता के लोगों का व्यवसाय था। सिंधु सभ्यता के लोगों का व्यवसाय था व्यापार करना। सिंधु सभ्यता को लो, लोगों का व्यवसाय था व्यापार करना। सिंधुवासियों का मुख्य फसल था जौ एवं गेहूं। सिंधुवासियों का मुख्य फसल था जौ एवं गेहूं। क्वेश्चन नंबर चार, क्वेश्चन नंबर पांच देखिएगा, हड़प्पा सभ्यता के बारे में जानकारी किसने दिया? तो हड़प्पा सभ्यता के बारे में जानकारी चार्ल्स बेसेज या मेसन ने 1826 1825 कहीं कहीं मिलता है ने दिया। लेकिन हड़प्पा का खोज दयाराम साहनी ने अठारह सौ उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में किया था। क्वेश्चन नंबर छह देखिए, मोहनजोदड़ो या हड़प्पा की खुदाई के प्रभारी कौन थे? तो सर, सर जॉन मार्शल। मोहनजोदड़ो एवं हड़प्पा की खुदाई के प्रभारी कौन थे? Sir John Marshall. Question number seven देखिएगा, हड़प्पा की सभ्यता थी कांस्य युग सभ्यता, मतलब कांस्य युगीन सभ्यता। हड़प्पा की सभ्यता थी कांस्य युगीन सभ्यता। क्वेश्चन नंबर आठ देखिएगा, सिंधु सभ्यता की लिपि थी भाव चित्रात्मक। सिंधु सभ्यता की लिपि थी भाव चित्रात्मक। क्वेश्चन नंबर नौ देखिएगा, मिस्र के राजा कहलाते थे फराओ। मिस्र के राजा कहलाते थे फराओ। क्वेश्चन नंबर दस, खरोष्टी लिपि लिखी जाती थी दाएं से बाएं। खरोष्टी लिपि लिखी जाती थी दाएं से बाएं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, स्वास्तिक चिन्ह देने देन है, मतलब जो स्वास्तिक चिन्ह हम लोग पूजे पाठ में लिखते हैं अपने गेट पे किसी भी कार्य में स्वास्तिक चिन्ह जो पाड़ते हैं वो उसका देन है सिंधु सभ्यता से ही, वो सिंधु सभ्यता से ही स्वास्तिक चिन्ह दिया गया। क्वेश्चन नंबर बारह देखिएगा, आदि मानव मानव ने सर्वप्रथम सीखा आग जलाना। आदि मानव ने सर्वप्रथम सीखा आग जलाना। आग का आविष्कार हुआ पूरा पाषाण काल में, पूरा पाषाण काल में। क्वेश्चन नंबर चौदह, सबसे पहले पालतू जानवर था कुत्ता। सबसे पहले पालतू जानवर था कुत्ता। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, सिंधु सभ्यता थी आदि ऐतिहासिक काल की, मतलब इसके काल क्या माना जाता है? तो आदि ऐतिहासिक काल माना जाता है। हड़प्पा स्थित है रावी नदी के तट पर। क्वेश्चन नंबर सोलह कहता है हड़प्पा कहाँ, हड़प्पा स्थित है किस नदी के किनारे? तो रावी नदी के तट पर स्थित है। सिंधु सभ्यता का प्रमुख बंदरगाह था लोथल। सिंधु सभ्यता का प्रमुख बंदरगाह था लोथल। हड़प्पा के लोग अपरिचित थे लोहा से, मतलब हड़प्पा सभ्यता में, सिंधु घाटी सभ्यता में लोहा का खोज नहीं हुआ था। लोहा का खोज हुआ है वैदिक काल में, वैदिक काल में। हड़प्पा में मिट्टी के बर्तन पे प्रयुक्त रंग कैसा था? लाल। हड़प्पा में मिट्टी के बर्तन पे प्रयुक्त रंग लाल था, लाल रंग। क्वेश्चन नंबर एक बीस, चावल के साक्ष्य मिलते हैं कहाँ से? मतलब चावल के साक्ष्य मिलते हैं लोथल एवं रंगपुर से, लोथल एवं रंगपुर से। सिंधु सभ्यता का मान्यता प्राप्त काल है, मतलब सिंधु सभ्यता का जो काल है अढ़ाई हजार ईसा पूर्व से सत्रह सौ पचास ईसा पूर्व तक माना जाता है एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग। क्वेश्चन नंबर एक बाईस देखिएगा मेरे प्यारे दोस्त, मोहनजोदड़ो स्थित है। मोहनजोदड़ो पाकिस्तान के लरकाना जिला में स्थित है। मोहनजोदड़ो पाकिस्तान के लरकाना जिला में स्थित है। क्वेश्चन नंबर तेईस देखिएगा, मोहनजोदड़ो की खोज किसने की? तो मोहनजोदड़ो की खोज राखाल दास बनर्जी ने 1922 ईस्वी में किया था। मोहनजोदड़ो की खोज किसने की? तो राखाल दास बनर्जी ने 1922 ईस्वी में किया। मोहनजोदड़ो की खोज कब किया गया? तो 1922 ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर 25 देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 25 देखिएगा, नर्तकी की कांस्य मूर्ति कहाँ से मिली है? क्वेश्चन नंबर 25 कहता है नर्तकी की कांस्य मूर्ति कहाँ से मिली है? तो मोहनजोदड़ो से, मोहनजोदड़ो से। नर्तकी की कांस्य मूर्ति मोहनजोदड़ो से मिली है। क्वेश्चन नंबर 26, सिंधु सभ्यता की सबसे बड़ी इमारत थी, मतलब सिंधु सभ्यता में सबसे बड़ी इमारत थी जो मोहनजोदड़ो, तो मोहनजोदड़ो में अनागार, अनागार था, उसे मोहनजोदड़ो को सबसे बड़ी इमारत माना गया है।
क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, मोहनजोदड़ो के प्रमुख स्मारक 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 में बृहत स्नानागार, जहां बाथरूम हुआ करता था, स्नान घर हुआ करता था, वहां प्रमुख स्मारक में बृहत स्नानागार है। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, मेसोटोपिया का अर्थ है दो नदियों के बीच की भूमि। मेसोटोपिया का अर्थ है दो नदियों के बीच की भूमि। हड़प्पा की खुदाई हुई थी, मतलब हड़प्पा की खुदाई किसने करवाया? तो दयाराम साहनी, मतलब खोज या खुदाई दयाराम साहनी ने उन्नीस सौ इक्कीस में करवाया। सिंधु घाटी के लोगों ने पूजा की थी मातृ देवी की। सिंधु घाटी के लोगों ने पूजा की थी मातृ देवी की। पुराणों की संख्या कितनी है? तो पुराणों की संख्या अठारह है। पुराणों की संख्या अठारह है। पुराणों की रचना कब हुई? तो गुप्त काल में। पुराणों की कब हुआ? तो गुप्त काल में। क्वेश्चन नंबर तैतीस, सबसे प्राचीन पुराण मत्स्य है, मत्स्य पुराण। सबसे प्राचीन पुराण कौन सा है? मत्स्य पुराण है। क्वेश्चन नंबर चौंतीस, पुराण, पुराणों का रचयिता किस? तो लोमहर्ष। पुराणों के रचयिता किसे माना जाता है? तो लोमहर्ष उग्र श्रवा को माना जाता है। वेदों की संख्या, वेदों की संख्या चार और वेदांगों की संख्या छह है। वेदों की संख्या चार और वेदांगों की संख्या छह है। वेदों में अर्थवेद, ऋग्वेद, सामवेद और यजुर्वेद आता है। उपनिषदों की कुल संख्या कितना है? तो उपनिषदों की संख्या एक सौ आठ है। क्वेश्चन नंबर सैंतीस, पुराणों का अध्ययन करने वाला प्रथम मुसलमान कौन था? मतलब पुराणों का अध्ययन किसने किया था? वह कौन सा मुसलमान है जो पुराणों का अध्ययन किया था? तो अलबरूनी ने, अलबरूनी ने। उपनिषद का विषय वस्तु क्या है? दर्शन। उपनिषद का विषय वस्तु क्या होता है? दर्शन। ब्राह्मण ग्रंथ संबंधित है कर्म कांड से। ब्राह्मण ग्रंथ संबंधित है कर्म कांड से। सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? ऋग्वेद। सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? ऋग्वेद। ऋग्वेद में सूक्तों की संख्या दस सौ अट्ठाईस है। ऋग्वेद में सूक्तों की संख्या दस सौ अट्ठाईस है। गद्य एवं पद वाला वेद है यजुर्वेद। गद्य एवं पद वाला वेद किसे कहा जाता है? यजुर्वेद को कहा जाता है। शतपथ ब्राह्मण संबंधित है यजुर्वेद से। क्वेश्चन नंबर चौवालीस देखिएगा। तंत्र मंत्र संग्रहित वेद है अर्थवेद। मतलब तंत्र मंत्र संग्रहित वेद कौन सा है? अर्थवेद। भारतीय संगीत का जनक कहा जाता है सामवेद का। भारतीय संगीत का जनक कहा जाता है सामवेद का। गायत्री गायत्री मंत्र लिया गया है ऋग्वेद से। गायत्री मंत्र कहाँ से लिया गया है? ऋग्वेद से। गायत्री मंत्र का रचनाकार कौन है? विश्वामित्र। गायत्री मंत्र का रचनाकार कौन है? विश्वामित्र।
गायत्री मंत्र समर्पित है सावित्री का, सूर्य देवता का। गायत्री मंत्र समर्पित है किसका? सूर्य देवता का। गोत्र शब्द का उल्लेख मिलता है अर्थवेद से। भाग, भागवत धर्म के प्रवर्तक थे कृष्ण। भागवत धर्म के प्रवर्तक थे कृष्ण। भक्ति आंदोलन प्रारंभ का प्रारंभ किया अलवार संतों द्वारा। भक्ति आंदोलन शुरू किया गया किसके द्वारा? अलवार संतों द्वारा। आर्यों की जानकारी मिलती है ऋग्वेद से। आर्यों की जानकारी मिलती है ऋग्वेद से। ऋग्वेद में सर्वाधिक बार वर्णित नदी है सिंधु नदी। ऋग्वेद में सर्वाधिक वर्णित नदी सिंधु नदी है और ऋग्वेद में सर्वाधिक पवित्र नदी सरस्वती नदी को माना जाता है। ऋग्वेद में सर्वाधिक पवित्र नदी सरस्वती नदी को माना जाता है। ऋग्वेद में वर्णित प्रमुख देवता इंद्र थे। ऋग्वेद में वर्णित प्रमुख देवता इंद्र थे, जो बादलों को देवता, बादलों का देवता माना जाते हैं। पुरंदर किसे कहा गया? इंद्र को। पुरंदर किसे कहा गया? इंद्र को। ऋग्वेद में सबसे बाद में निर्मित मंडल है दसवां मंडल। ऋग्वेद में सबसे बाद में निर्मित मंडल है दसवां मंडल। ऋग्वेद में सबसे बाद में निर्मित मंडल है दसवां नंबर। क्वेश्चन नंबर अट्ठावन देखिएगा। ऋग्वेद में सोम को समर्पित मंडल है, मतलब सोम को समर्पित करता है नौवां मंडल। क्वेश्चन नंबर उनसठ, सत्यमेव जयते लिया गया है मुंडक उपनिषद से। सत्यमेव कहाँ से लिया गया है? मुंडक उपनिषद से। क्वेश्चन नंबर साठ, प्राचीन हिंदी विधि के लेखक है मनु स्मृति। प्राचीन हिंदी विधि के लेखक है मनु स्मृति। क्वेश्चन नंबर इकसठ, ग्रंथों में सबसे प्राचीन मनु स्मृति। ग्रंथों में सबसे प्राचीन स्मृति मनु स्मृति। क्वेश्चन नंबर बासठ देखिएगा, पुस्तक मितासरा के लेखक है विज्ञानेश्वर। विज्ञानेश्वर पुस्तक मितासरा के लेखक है विज्ञानेश्वर। महाभारत का अन्य नाम है जय संहिता। क्वेश्चन नंबर तिरसठ, महाभारत का अन्य नाम है जय संहिता। क्वेश्चन नंबर चौसठ, महाभारत का फारसी अनुवाद का शीर्षक रजनामा। महाभारत का फारसी अनुवाद शीर्षक है रजनामा। क्वेश्चन नंबर पैंसठ, महाभारत की रचना किसने की? महर्षि वेदव्यास ने। महाभारत की रचना किसने की? महर्षि वेदव्यास ने। क्वेश्चन नंबर छियासठ देखिएगा, आर्यों का आगमन हुआ पंद्रह सौ ईसा पूर्व से पहले। आर्यों का भारत आगमन है पंद्रह सौ ईसा पूर्व से पहले। आर्य सर्वप्रथम बसे थे पंजाब एवं अफगानिस्तान में। ऋग्वैदिक आर्यों की भाषा थी संस्कृत। क्वेश्चन नंबर उनहत्तर, आर्य लोग भारत आए थे कहाँ से? मध्य एशिया से। आर्य लोग भारत आए थे मध्य एशिया से। क्वेश्चन नंबर सत्तर, शून्यवाद का प्रतिपादक कौन है? नागार्जुन। शून्यवाद का प्रतिपादक कौन है? नागार्जुन। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर देखिएगा, गौतम बुद्ध का जन्म लुम्बिनी में हुआ था पाँच सौ।
तिरासी ईसा पूर्व, पाँच सौ तिरासी ईसा पूर्व, तिरसठ ईसा है, पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व। बुद्ध की मृत्यु हुई थी कुशीनगर चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में कुशीनगर में हुआ था। बुद्ध की मृत्यु की घटना क्या था? महापरिनिर्वाण। बुद्ध की मृत्यु की घटना क्या था? महापरिनिर्वाण। बुद्ध के प्रथम गुरु कौन थे? अलार्म कलाम। अलार्म कलाम। बुद्ध के प्रथम गुरु कौन थे? अलार्म कलाम। क्वेश्चन नंबर पचहत्तर, बुद्ध द्वारा गृह त्याग की घटना क्या कहलाता? महाभिनिष्कर्षण। बुद्ध द्वारा गृह त्याग की घटना क्या कहलाता है? महाभिनिष्कर्षण। क्वेश्चन नंबर छिहत्तर, बुद्ध का प्रथम प्रवचन क्या कहलाता है? धर्म चक्र प्रवर्तन। बुद्ध का प्रथम प्रवचन क्या कहलाता है? धर्म चक्र प्रवर्तन। क्वेश्चन नंबर सतहत्तर, बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश दिया था सारनाथ में। बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश दिया था सारनाथ में। बुद्ध ने उपदेश दिया था पाली भाषा में। बुद्ध ने उपदेश कौन सी भाषा में दिया था? पाली भाषा में। बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश दिए थे श्रावस्ती में, श्रावस्ती में। बौद्ध धर्म के त्रिरत्न है बुद्ध धाम एवं संघ। त्रि बौद्ध धर्म के त्रिरत्न है बुद्ध धर्म एवं संघ। बौद्ध धर्म ग्रहण करने वाली प्रथम महिला थी महाप्रजापति गौतमी, जो बौद्ध धर्म की मौसी थी। बौद्ध धर्म प्रथम बौद्ध संगीति हुई थी अजात शत्रु के काल में। चार बौद्ध संगीति काल हुआ था बौद्ध संगीति, जिसमें प्रथम हुआ था अजात शत्रु के काल में। प्रथम बौद्ध संगीति कब हुई थी? चार सौ तिरासी ईसा पूर्व। द्वितीय बौद्ध संगीति कब हुई? तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व। तृतीय बौद्ध संगीति कब हुई? दो सौ इक्यावन ईसा पूर्व। और चतुर्थ बौद्ध संगीति में प्रथम शताब्दी में हुआ था। क्वेश्चन नंबर सतासी देखिएगा, बद्ध के पर्व जन्म पर आधारित कथा है जातक। बौद्ध धर्म का प्रमुख ग्रंथ है पीटक। बौद्ध धर्म का प्रमुख ग्रंथ पीटक कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 89, बौद्ध धर्म का पूजा स्थल है चैत्य मंडप। बौद्ध धर्म का पूजा स्थल है चैत्य मंडप। क्वेश्चन नंबर नब्बे, बुद्ध चरित्र के लेखक है अश्वघोष। बुद्ध चरित्र के लेखक है अश्वघोष। आजीवक पंथ का प्रवर्तक है मखाली घोषाल। क्वेश्चन नंबर बानवे, हिजरी संवत की शुरुआत हुआ 622 ईसा पूर्व। सिखवाद का परिवर्तन है 1500 ईसा पूर्व। इस्लाम धर्म के प्रवर्तक हजरत मोहम्मद साहेब। इस्लाम धर्म के प्रवर्तक हजरत मोहम्मद साहेब। क्वेश्चन नंबर पंचानवे, हजरत मोहम्मद साहेब का जन्म 570 ईसा पूर्व मक्का में हुआ था। हजरत मोहम्मद साहेब का जन्म 570 ईसा पूर्व मक्का में हुआ था। क्वेश्चन नंबर छियानवे, जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर थे ऋषभ भेद।
ऋषभ भेद। जैन धर्म के अंतिम तीर्थंकर थे महावीर स्वामी। क्वेश्चन नंबर अंठानवे, जैन धर्म के तीर्थंकर की जीवनी का उल्लेख कल्प सूत्र में है। क्वेश्चन नंबर निन्यानवे, सूफी धर्म के आंदोलन का विकास नौवीं सदी में है। महावीर स्वामी का जन्म हुआ था वैशाली कुंडलपुर में। महावीर स्वामी का जन्म हुआ था वैशाली कुंडलपुर में। क्वेश्चन नंबर एक सौ एक, महावीर स्वामी का जन्म हुआ था पाँच सौ चालीस ईसा पूर्व में। महावीर स्वामी का जन्म कब हुआ? पाँच सौ चालीस ईसा पूर्व। महावीर की मृत्यु पावापुरी में हुआ चार सौ चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व में। महावीर किस राजघराने से थे? तो क्षत्रिय थे। क्वेश्चन नंबर 104, महावीर का प्रथम अनुयायी कौन था? जमाली, जो उनके दामाद लगते थे। 105, महावीर एवं बुद्ध दोनों ने उपदेश दिए बिंबिसार के काल में। जैन धर्म के दो संप्रदाय थे, श्वेतांबर एवं दिगंबर। जैन धर्म के दो संप्रदाय थे, श्वेतांबर एवं दिगंबर। जैन जैन धर्म का चरम लक्ष्य है मोक्ष की प्राप्ति। प्रथम जैन सभा 322 ईसा पूर्व पाटलिपुत्र में हुआ था। प्रथम जैन सभा 322 ईसा पूर्व पाटलिपुत्र में हुआ था। दूसरी जनसभा 512 ईसा पूर्व, यहाँ पे क्वेश्चन डॉट है 105 में नौ। जैन साहित्य को कहा जाता है आगम। जैन साहित्य को कहा जाता है आगम। ईसा मसीह का जन्म हुआ था चार ईसा पूर्व बेथलेहम में। ईसा मसीह को सूली पर चढ़ाया गया तैतीस ईस्वी में, तैतीस ईस्वी में, तैतीस ईस्वी में। मगध की राजधानी कहाँ थी? राजगृह, गिरिव्रज जिसे कहा जाता है। सोलह महाजनपदों की सूची कहाँ किससे मिलता है? तो अंगुत्तर निकाय में मिलता है। शिशुनाग वंश का संस्थापक था शिशुनाग। हर्यक वंश का संस्थापक किसे कहा जाता है? बिंबिसार को। हर्यक वंश का संस्थापक किसे कहा जाता है? बिंबिसार को। पाटलिपुत्र की स्थापना की थी उदयन ने। पाटलिपुत्र की स्थापना की थी उदयन ने। पाटलिपुत्र की स्थापना किया उदयन ने। पाटलिपुत्र बसाया गंगा व सोन के संगम पे बसा हुआ है, गंगा और सोन के संगम पे। अमित्र घात के रूप में कौन जाने जाते हैं? तो बिंदुसार। अमित्र घात के रूप में कौन प्रसिद्ध है? बिंदुसार। अवंती की राजधानी थी उज्जैन। अवंती की राजधानी थी उज्जैन। नंद वंश का संस्थापक किसे कहा जाता है? नंद वंश का संस्थापक महापद्मनंद को कहा जाता है। नंद वंश का अंतिम शासक था घनानंद। नंद वंश का अंतिम शासक था घनानंद। भारत पर सर्वप्रथम आक्रमण किया था ईरानियों ने। भारत पर सर्वप्रथम आक्रमण किया था ईरानियों ने। भारत पर आक्रमण करने वाला प्रथम शासक था सिकंदर। 326 ईसा पूर्व भारत पर आक्रमण किया था।
सिकंदर एवं पोरस के बीच का युद्ध को कहा जाता है हाइडेस्पीज का युद्ध कहा जाता है, हाइडेस्पीज का युद्ध कहा जाता है। हाइडेस्पीज का युद्ध हुआ था झेलम नदी के किनारे। सिकंदर की मृत्यु हुआ था 323 ईसा पूर्व बेबीलोन में घोड़ा पर से गिर जाने के कारण। मौर्य वंश का संस्थापक था चंद्रगुप्त मौर्य। मौर्य वंश की जानकारी मिलती है विष्णु पुराण से। मौर्य वंश की जानकारी मिलती है विष्णु पुराण से। सुदर्शन झील का निर्माण करवाया था चंद्रगुप्त मौर्य ने। सुदर्शन झील का निर्माण करवाया था चंद्रगुप्त मौर्य ने।